नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम UGC Net Paper 1 की जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ है उसको लेकर आए हैं। इससे पहले हमने इसमें अपने तीन लेक्चर्स कर लिए थे, जिसमें हमने लगभग तीस प्रश्नों को डायरेक्टली इसमें कर लिया था और इनडायरेक्टली हमने बहुत सारे प्रश्न और भी इसमें कर लिए हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे पहले वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप एक बार जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है एक आपकी UGC Net Paper 1 के नाम से, उस पर आप देख सकते हैं कि हमने तीन जो हमारे पहले के वीडियो हैं वो हमने इसमें अपलोड कर दिए हैं, तो आप चाहें तो उनको भी देख सकते हैं। दोस्तों, ये जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ है ये लगातार यूं ही चलती रहेगी और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोगों को इससे अच्छे से हेल्प हो रही होगी। इसमें मेनली हम हर एक विषय को टच करने की कोशिश करते हैं, सिवाय आपका डीआई और जो कॉम्प्रिहेंशन है उसके अलावा। तो डीआई और कॉम्प्रिहेंशन के लिए भी आप अपनी तैयारियां साइड बाय साइड करते रहें। और मैं हमेशा से एक चीज़ ये बार बार कह रहा हूं कि आपका जो फर्स्ट पेपर है वो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको हमें हल्के में नहीं लेना है और इसकी तैयारियां हमें साइड बाय साइड बिल्कुल करते रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज एक बार फिर से शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की और सबसे पहले हम जान लेते हैं प्रश्न संख्या इकतीस कि कौन सा प्रश्न सबसे पहले रखा गया है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया है, विचार संचार को उपयोगी तथा प्रभावी बनाने के लिए सबसे अधिक आवश्यकता किसकी होती है? तो देखिए, आपका जो संचार होता है, जो कम्युनिकेशन होता है, ये कहा गया है कि उसको उपयोगी और प्रभावी बनाने के लिए हमें सबसे अधिक जो ज़रूरत होगी वो किस चीज़ की होगी। तो देखिए, विकल्प है समुचित भाषा का, सरल भाषा की, या फिर विदेशी भाषा की, या फिर कलिष्ठ भाषा की। तो देखिए, ये वाला प्रश्न बहुत ही सिंपल और साधारण सा है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है। आपके देखिए दो जो विकल्प हैं वो तो बिल्कुल गलत हैं, ये होंगे ही नहीं। अब कैसे नहीं होंगे, मान लीजिए आपका जो विदेशी भाषा है वो क्या उपयोगी बता सकती है? आपका जो भारत का है या किसी स्थानीय जगह का है वो अगर दूसरी भाषा के बारे में बात करना चाहेगा तो वो उतना ज़्यादा कंफर्टेबल उसमें नहीं होगा। और जो कलिष्ठ भाषा है, या कई बार आपने देखा होगा कि शुद्ध हिंदी का हम इस्तेमाल करने लग जाते हैं और यही चीज़ हम देखते हैं कि आपके यूजीसी नेट के पेपर वन में भी ये दिक्कत आती है कि हिंदी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी लिखी होती हैं जो हमें समझ नहीं आती है, क्योंकि इंग्लिश में अगर देखेंगे तो वो ज़्यादा जल्दी हमें समझ आती हैं। तो वैसी भाषा भी नहीं होनी चाहिए कि जिसमें ज़्यादा ही शुद्धता है या ज़्यादा क्लिष्टता है उसमें, है ना, तो उसको भी हम ईजिली नहीं समझ सकते। तो आपने देखा होगा कि इस तरीके से आपको जो एलिमिनेट करना आना चाहिए कि किस तरीके से प्रश्न के जो विकल्प हैं उनको एलिमिनेट किया जाए और उनको कम करके हम और उसको बेहतर और सरल बना सकते हैं। तो दो ऑप्शन हमने यहाँ से निकाल दिए। देखिए, अगला है बचता है आपके पास समुचित भाषा और सरल भाषा। तो बहुत सारे विद्यार्थी ये करेंगे कि भाषा यार सरल होनी चाहिए, तभी आपका क्या है संचार जो है वो अधिक प्रभावी हो, होगा। तो यहाँ पर एक चीज़ समझने की है, देखिए सरल भाषा, जैसे मान लीजिए हमारी हिंदी है या किसी की पहाड़ी है या किसी की दूसरी भोजपुरी है, है ना, तो उसमें क्या है, वो हो सकता है वो सरल हो, लेकिन भाषा कैसी होनी चाहिए, वो समुचित होनी चाहिए। तो ये चीज़ आपने ज़्यादा उसमें रखनी है। तो इसलिए आपका सरल भाषा तो है, लेकिन वो उचित अगर नहीं है तो अपने आप में क्या है वो आपका प्रभावी संचार नहीं हो सकता। तो इस तरीके से आपने समझ के चीज़ों को करना है, बहुत ही ठहर के करना है और ठंडे दिमाग से। मैं हमेशा बार बार ये चीज़ कहता हूँ कि यूजीसी नेट का जो पेपर वन है, एक तो उसमें आपके पास टाइम बहुत कम है, दूसरा अगर हम हड़बड़ाहट में उसको करते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि हमारे जो प्रश्न हैं वो गलत हो सकते हैं। तो इसलिए हमने क्या करना है, सबसे पहली बात तो ये है, बिल्कुल आपने फ्री होना है, रिलैक्स्ड रहना है, जो होगा वो देखा जाएगा, जो जो प्रश्न आपको पहले आते हैं उनको एक बार कीजिएगा। तो ये कुछ एक टैक्टिक्स हैं जो आपको अपनानी पड़ती हैं हर एक पेपर के लिए, और खासकर यूजीसी नेट के फर्स्ट पेपर के लिए तो आपको बिल्कुल फ्री होके बिना स्ट्रेस के ही इस एग्जाम को देना है। अगर आप ये चीज़ नहीं करते हैं तो वो बहुत आपके लिए हार्मफुल हो सकती है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या बत्तीस है। देखिए, निम्नलिखित में से शिक्षक में सबसे वांछित कौशल कौन सा है? तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए शिक्षण से हमने रखा है इसको कि आपका जो शिक्षण है, मेनली हमारा जो टारगेट है वो आपका शिक्षण और दूसरा आपका जो रिसर्च है या जिसको हम अनुसंधान है या शोध कहते हैं, उसको हमने ज़्यादा फोकस करने की कोशिश इसमें की है कि ज़्यादातर फोकस किसको किया जाए, इन दो यूनिट्स को किया जाए। इसके साथ ही साथ संप्रेषण जो इजी सा आपका टॉपिक है और आईसीटी, ये कुछ एक ऐसे टॉपिक्स हैं जहां से आपका जो स्कोर ऊपर बढ़ सकता है। साथ ही साथ कॉम्प्रिहेंशन भी आपको आ, समझ के अगर आप करेंगे तो वो ज़्यादा आपको स्कोरिंग रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए शिक्षक में सबसे वांछित कौशल बोला गया है कि कौन सा है। तो देखिए कक्षा की गतिविधियों के बारे में उच्च अधिकारियों को सूचित करना, तो ये क्या है, ये जरूरी नहीं है। ठीक है, निर्धारित पाठ्यक्रम पूरा करना, पाठ्यक्रम पूरा करना जो है वो तो है ही है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया कि सबसे वांछित कौशल, तो ये चीज़ याद रखनी है, एक पे ही फोकस नहीं रहना है, पूरे के पूरे विकल्प इसमें सही तरीके से पढ़ने हैं। उसके बाद मैंने पहले भी कहा आपको कि एलिमिनेट करो उन चीज़ों को, फिर आपको लगेगा कि उसमें किसको ज़्यादा तवज्जो दी गई है, ज़्यादा महत्व किसका है, उसी को हमने लेना है। नेक्स्ट देखिए, शिक्षण के समय छात्रों को मानसिक रूप से शिथिलीकृत रखना, तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, ये तो होगा ही नहीं। लास्ट में आता है शिक्षक द्वारा कही गई बात छात्र की समझ में आती है, ठीक है, या छात्र की समझ में आना, तो ये बात ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। मान लीजिए शिक्षक आ, क्या कर रहा है, आपका निर्धारित पाठ्यक्रम पूरा कर रहा है, वो उस पाठ्यक्रम को पूरा करते समय कौन सी चीज़ें कह रहा है, क्या वो छात्रों को समझ आ रही हैं, ये चीज़ अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मान लीजिए अध्यापक क्या कर रहा है, छात्रों को कोई अच्छी शिक्षा दे रहा है, अगर छात्रों को वो चीज़ सही तरीके से समझ में आ रही है, तभी आपका शिक्षण क्या है वो पूर्ण माना जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ क्या है, इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण या वांछित कौशल माना जाता है एक अध्यापक का कि जो चीज़ वो पढ़ा रहा है, जो चीज़ वो अपने शिष्यों को बता रहा है, क्या वो उस चीज़ को सही से ग्रहण कर पा रहे हैं, तो वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए प्रश्न संख्या तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन समुच्चय शिक्षण की प्रकृति और उद्देश्य का उत्तम ढंग से विवरण प्रस्तुत नहीं करता है। तो देखिए क्या चीजें कही गई है आपका, एक तो है शिक्षण का जो प्रकृति और उसके उद्देश्य, तो दो चीजें ये कह रहे हैं कि इसमें उचित ढंग से उसमें विवरण प्रस्तुत नहीं किया गया है। हालांकि आपने देखा होगा कि जो शिक्षण के उद्देश्य हैं उसके बारे में हमने पीछे वाले लेक्चर्स में थोड़े-थोड़े प्रश्न लाए थे और वहां पर हमने हल्की-हल्की चीजें उसके बारे में बताई थी आपको इससे पहले। तो यहाँ पर प्रकृति और उद्देश्य देखिए, शिक्षण और अधिगम अविच्छिन्न रूप से संबंधित है, तो ये बात सत्य है कि ये दोनों ही आपस में क्या है, एक दूसरे से संबंधित हैं। नेक्स्ट देखिए कि जो समस्त शिक्षण का सरोकार क्या है, छात्रों में कुछ प्रकार के रूपांतरण को सुनिश्चित करने से होता है। तो ये बात भी क्या है, अपने आप में सही है कि जो भी शिक्षण आपका होता है उसका सरोकार क्या होता है, छात्रों में जो कुछ प्रकार के रूपांतरण या मतलब कुछ अलग बदलाव जो है उसको सुनिश्चित करने से होता है। नेक्स्ट देखिए, शिक्षण और प्रशिक्षण के बीच कोई अंतर नहीं है, तो ये बात क्या है, ये अपने आप में गलत है। शिक्षण और प्रशिक्षण में अंतर है। ठीक है, तो कैसे देखिए, शिक्षण क्या है, एक वो आपके पास जैसे व्यवसाय है, है ना, और जो आपका प्रशिक्षण है वो आपको एक ट्रेनिंग है या उस व्यवसाय को किस तरीके से करना है, है ना, प्रशिक्षित किसको करना है, चाहे स्टूडेंट को करो चाहे अध्यापकों को करो, ठीक है, तो वो है आपका प्रशिक्षण जिसको हम ट्रेनिंग भी कहते हैं। लेकिन आपका शिक्षण क्या है, वो एक आपका मेन कार्य है। ठीक है, तो इस तरीके से हम देखते हैं कि शिक्षण और प्रशिक्षण दोनों में क्या है, अंतर है। फिर आता है आपका नेक्स्ट कि शिक्षण एक सामाजिक कृत्य है, जबकि अधिगम क्या है, ये एक व्यक्तिगत कृत्य है। तो ये भी सही बात है कि शिक्षण क्या है, वो सामाजिक कृत्य है और अधिगम एक व्यक्तिगत कृत्य है। अधिगम का मतलब है आपका लर्निंग। ठीक है, तो लर्न कौन करता है, हर एक व्यक्ति अपने आप में अकेले करता है। लेकिन शिक्षण, शिक्षण हम देखते हैं कि वो समाज के लिए करते हैं ना, एक अध्यापक है वो लगभग कक्षा में समूह को पढ़ाता है, तो समूह किसमें आएगा आपका, समाज में आएगा, समाज को परिवर्तित करने के लिए वो पढ़ाता है। तो ये चीज़ क्या है, ये आप देखेंगे आपकी जो शिक्षण की प्रकृति है और उद्देश्य है, ये आपके उत्तम ढंग से विवरण प्रस्तुत करते हैं। जो विकल्प नंबर तीन है देखिए, ये इसमें नहीं होगा, बाकी एक, दो और चार क्या है, ठीक है, तीसरा इसमें नहीं होगा, तो सही उत्तर आपका विकल्प नंबर तीन होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या चौंतीस है। देखिए यहाँ पर देखिए क्या चीजें कही गई हैं। विकल्प ए है समस्या को परिभाषित करना, फिर बी में कहा गया है समस्या के कारणों की पहचान करना, फिर उसके बाद परिकल्पना बनाना, आंकड़ों का संग्रहण और परिणामों का विश्लेषण करना में से कौन सा क्रम वैज्ञानिक विधि के निकटस्थ है? तो देखिए रिसर्च जो मेथोडोलॉजी है उसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए, वहां से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, या रिसर्च के टाइप्स जो हैं वहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। ये चीज़ हालांकि मैं पहले वाले लेक्चर में भी आपको बता चुका हूं। तो यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है, जो आपका वैज्ञानिक विधि है, ठीक है, उसके, उस विधि के निकटस्थ पूछा गया है कि कौन सा क्रम आपका है, कौन से क्रम है। तो देखिए इसमें निकटस्थ पूछा है, तो प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ना है, ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है, है ना। हम क्या करते हैं कि प्रश्न को जल्दी जल्दी देख लेते हैं, कहीं पर नहीं लगा होता है, कहीं पर लगा आपका सीधे डायरेक्टली पूछा जाता है या कहीं नहीं है। तो ये चीज़ आपने बहुत ज़्यादा ध्यान से देखनी है कि किसमें क्या पूछा है। तो यहाँ पर ये पूछा गया है कि निकटस्थ है, मतलब सबसे ज़्यादा करीब जो चीज़ें इसमें आती हैं। तो देखिए समस्या को परिभाषित करना, तो ये वैज्ञानिक पद्धति में आएगा। तो देखिए ए इसमें हर जगह है, तो आपका ये सी जो डी वाला है ये अपने आप में विकल्प कट जाएगा, तो ये एलिमिनेट ही कर रहा हूं मैं देखिए यहाँ पर। नेक्स्ट है समस्या के कारणों की पहचान करना, तो ये चीज़ भी वैज्ञानिक पद्धति में या वैज्ञानिक विधि में होती है आपकी शोध में। तो अब देखिए यहाँ पर बी जो है सी वाले में नहीं है, ठीक है, तो ये भी हमने इसको निग्लेक्ट कर दिया। नेक्स्ट आता है आपका देखिए आंकड़ों सॉरी परिकल्पना बनाना या हाइपोथेसिस। तो ये आप देखते हैं कि वैज्ञानिक विधि में नहीं आता है, तो इसलिए जो विकल्प नंबर तीन है देखिए ये इसमें अब अपने आप में सही हो जाएगा। लेकिन आगे हम देखते हैं कि सी इसमें ऊपर वाले में ठीक है, लेकिन नीचे वाले में इसमें नहीं है, तो अपने आप में आपका विकल्प नंबर तीन क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। तो वैज्ञानिक विधि में कौन कौन सी चीज़ें आई यहाँ पर देखिए, समस्या को परिभाषित करना, ठीक है, समस्या के कारणों की पहचान करना, ठीक है, परिकल्पना क्या है, नहीं होगा, है ना, आंकड़ों का संग्रहण बिल्कुल सही है, और परिणामों का विश्लेषण करना, तो ये भी क्या आएगा इसमें सही होगा। और आपका जो बी विकल्प नंबर सी है देखिए उसमें सी ही जो परिकल्पना है वो इसमें नहीं आएगी आपकी वैज्ञानिक पद्धति में। क्लियर है दोस्तों? तो ये जो आपका प्रश्न नंबर चौंतीस था जिसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पैंतीस है देखिए, संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 2015 में निर्धारित संपोषणीय विकास लक्ष्यों को कब तक प्राप्त किए जाने का उद्देश्य है। तो देखिए इस तरीके के जो पर्यावरण से रिलेटेड प्रश्न है उनको मैंने पहले भी कहा गया था कि कौन कौन से इसमें लक्ष्य रखे जाते हैं, है ना, प्रदूषण को कम करने के लिए या दूसरी चीज़ों को कम करने के लिए जो नाभिकीय ऊर्जा वगैरह वगैरह हैं आपकी, वहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, तो उस चीज़ को भी आपने याद रखना है। तो दस वर्ष दो हज़ार पंद्रह में निर्धारित जो संपोषणीय विकास लक्ष्यों को कब तक प्राप्त किए जाने का उद्देश्य है, देखिए ये आपका 2030, ठीक है। तो सस्टेनेबल जिसको कहा जाता है आपका डेवलपमेंट गोल, ठीक है। तो ये है आपका 2013, क्लियर है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। यह देखिए, निम्न में से किसको गुणात्मक अनुसंधान का विशेष गुण माना गया है? तो यहां पर देखिए कौन सा पूछा गया है कि किसको गुणात्मक अनुसंधान का विशेष गुण माना गया है। तो देखिए जो भी आपका गुणात्मक अनुसंधान है या जिसको हम क्वालिटेटिव रिसर्च कहते हैं, उसमें किसका आगमन वो माना जाता है? देखिए यह आपका आगमनात्मक होना, ठीक है, ये इसका प्रधान गुण माना जाता है। तो अगला जो प्रश्न है देखिए हमारा, वो इसी गुणात्मक अनुसंधान के ऊपर ही है, वही देख लेते हैं डायरेक्ट, वहां से इस चीज़ों को और ज़्यादा अच्छे से हम समझ सकते हैं। तो ये पूछा गया है कि इसमें से सही कथन का चयन करना है हमने, ठीक है। तो ये गुणात्मक अनुसंधान को आगमन का रूप माना जाता है, ये अभी हमने पीछे वाले प्रश्न में कहा कि वो क्या है, इसका प्रधान गुण माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, यह विधि कहाँ, कब, क्या प्रश्नों के अलावा क्यों और कैसे की जांच करता है, ठीक है। कौन सी विधि आपकी, जो आपकी गुणात्मक विधि है या गुणात्मक जो अनुसंधान है, उसमें देखिए क्या, कहाँ, कब के अलावा जो आपके क्यों और कैसे की जांच की जाती है। तो देखिए विकल्प से आपके प्रश्न बन सकते हैं, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे कि यूजीसी नेट की परीक्षा अब बहुत ज़्यादा बार हो रही है, तो यूजीसी के पास भी शायद इतने प्रश्न नहीं बच जाते, तो वो घुमा फिरा के ही चीज़ों को या प्रीवियस ईयर पेपर में जो चीज़ें आपके विकल्प में पूछी गई हैं, तो आप देखते हैं कि बहुत ज़्यादा पेपर हमारे होते रहते हैं, तो गुंजाइश यही रहेगी आपके जो भी विकल्प हैं उसको ही घुमा फिरा के प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न बने कि क्यों और कैसे की जाँच किस आपके अनुसंधान में हो जा होती है, कब, कहाँ और क्या के अलावा, ठीक है। तो ये वो आएगा आपका गुणात्मक अनुसंधान। नेक्स्ट देखिए, गुणात्मक शोध में आमतौर पर हाइपोथेसिस का प्रयोग नहीं करते, तो ये वाली बात भी सही है। जो आपका उपकल्प जिसको कहा जाता है उसका प्रयोग गुणात्मक शोध में आमतौर पर प्रयुक्त नहीं होता है, यह विकल्प खुला रखते हैं, ये चीज़ आपने याद रखनी है। और जो गुणात्मक शोध होता है आपका, ये बहुत ही लचीला होता है और इसमें जो मात्रात्मकता के स्थान पर व्यक्तिगत अनुभवों के जो विश्लेषण है उस पर ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, आपका जो गुणात्मक या क्वालिटेटिव जो रिसर्च होती है। यह शोध व्यक्तिगत अनुभवों के विश्लेषण पर जोर देता है, ये चीज़ मैंने आपको पहले भी कही। तो जितने भी ये कथन है देखिए सब के सब क्या हैं, सही हैं, तो सारे कथन मैंने यहाँ पर सही रखे थे, तो विकल्प नंबर कोई नहीं है इसमें, सबके सब क्या हैं, सही होंगे। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या 38 है। देखिए, शिक्षा मनुष्य में पहले से विराजमान पूर्णता का आविर्भाव है, यह कथन किसका है? तो देखिए यह कथन कहा है स्वामी विवेकानंद जी ने, ठीक है। तो इस तरीके का कथन हालांकि अब बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी आपको याद रखने होंगे कि शिक्षा से संबंधित जो भी कथन चाहे महात्मा गांधी ने कहे हों, चाहे रविंद्रनाथ टैगोर ने कहे हों, या फिर किसी दूसरे व्यक्ति ने कहे हों, वो आपको पता होना चाहिए। मेन मेन चीज़ें हैं वो आपको अपने पुस्तकों में भी मिल जाएंगी, या फिर शिक्षा से रिलेटेड आप चाहें तो कहीं से भी इनको पढ़ सकते हैं। तो इसका जो सही उत्तर था वो था स्वामी विवेकानंद। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या उनतालीस से देखिए, ये है श्रृंखला में अगला पद हमने देखना है कि कौन सा होगा। तो देखिए इससे पहले हमने तीन लेक्चर कर लिए थे, तीनों लेक्चर्स में हमने अलग अलग जो इसके फॉर्मूलेज फार्मूलाज होते हैं वो हमने देखे थे कि कहीं पर दो का गैप है, कहीं पर आपको क्या करना है कि अलग अलग तरीके से इसको देखना है, ठीक है। तो दो तरीके हमने पहले बता दिए थे, अगर आपने वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं, वो वाली ट्रिक्स आपने नहीं देखी हैं, तो एक बार आप उनको भी ज़रूर देखिए कि गैप कहीं पर तीन पाँच सात का आता है, इस तरीके से आता है, कहीं पर एक तीन पाँच एक तीन पाँच रिपीटेड करके आता है। तो इस तरीके के जो आज वाला जो हमने प्रश्न है ये हमने थोड़ा सा हटके रखा है उससे। तो यहाँ पर देखिए दो के बाद सात है, सात के बाद अट्ठाईस है, फिर तिरसठ है, फिर एक सौ छब्बीस है। तो देखिए इसको करने की सिंपल सी ट्रिक क्या है, पहले आपका एक गुणा एक गुणा एक, तो एक को आप जितनी बार भी गुणा करेंगे तो उसमें क्या आता है आपका एक ही आएगा, प्लस उसमें कितना हम जोड़ देंगे, एक जोड़ देंगे, तो ये कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। ये ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, प्लस वन किया। इसके बाद है देखिए सात, तो यहाँ पर एक का हमने क्या लिया, एक तरीके से ये क्यूब लिया, ठीक है, एक का क्यूब लिया। उसके बाद दो का क्यूब अगर हम लेंगे तो देखिए इस तरीके से हो जाएगा वो दो गुणा दो गुणा दो, तो यहाँ पर दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो ये क्या हो जाएगा आठ। तो यहाँ पर हमने प्लस किया था, अब हमने माइनस कर देना है, तो आठ माइनस एक कितना होगा, ये होगा आपका सात, ठीक है। तो इस तरीके से आपने देखना है कि ये प्रश्न ऐसे होगा। आगे देखिए तीन का हम क्यूब कर देंगे तो तीन का क्यूब क्या, क्या होगा, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन तीन हो गए नौ, नौ तीन हो गया सत्ताईस। तो सत्ताईस में हमने यहाँ पर अब एक और क्या कर दिया, प्लस कर दिया, तो ये अट्ठाईस होगा, ठीक है, एक प्लस किया ना। उसके बाद देखिए चार है, इस तरीके से चार गुना चार गुना चार, चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, तो चौंसठ की जगह क्या आ जाएगा, तिरसठ आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें ऊपर प्लस किया था, नीचे माइनस किया था, ठीक है। ठीक इसी तरह से पाँच गुना पाँच गुना पाँच या पाँच का क्यूब अगर हम करेंगे तो वो कितना हो जाएगा, पाँच या पंद्रह, पंद्रह सॉरी आपका पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस गुना पाँच होता है आपका एक सौ पच्चीस, तो उसमें हम प्लस कर देंगे तो एक सौ छब्बीस हो जाएगा। फिर उसके बाद छः का क्यूब करेंगे, छः गुना छः हुए छत्तीस, और छत्तीस को अगर हम गुना करेंगे छः से तो वो हो जाएगा आपका दो सौ सोलह, ठीक है। तो वहाँ पर हमने कितना करना है, माइनस कर देना है, तो ये हो जाएगा आपका दो सौ पंद्रह। तो ये ट्रिक आपने देखनी है कि इसमें क्यूब को एक बार क्या किया है, उसमें प्लस किया गया है, एक बार उसमें माइनस किया गया है। तो इस तरीके से इसका जो सही उत्तर आएगा देखिए वो आएगा आपका टू फिफ्टीन। क्यों? क्योंकि पहले हम प्लस कर रहे थे, यहाँ पर हमने दो सौ सोलह से माइनस एक कर देना है, तो ये दो सौ पंद्रह आ जाएगा। क्लियर है दोस्तों? चलिए आखिरी प्रश्न देख लेते हैं आज का। तो इसमें कहा गया है देखिए, जब विशेषज्ञ किसी संबंधित विषय को लघु रूप में संबोधित करते हैं और बाद में उन विषयों से संबंधित प्रश्नों के उत्तर देते हैं तो यह क्या कहलाता है। तो देखिए ये भी आपका जो शोध वाला चैप्टर है उसी से प्रश्न रखा गया है कि विशेषज्ञ है वो किसी संबंधित विषय को लघु रूप में संबोधित कर रहा है और बाद में उन विषयों से संबंधित जो प्रश्न हैं उनके उत्तर देता है, तो यह चीज़ क्या कहलाती है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका सिंपोजियम, जिसको संगोष्ठी भी कहा जाता है। क्लियर है? जबकि आपका जो ये संगोष्ठी है, देखिए इसको विशेष रूप से क्या कहा जाता है, आमतौर पर ये एक औपचारिक सभा कहते हैं, है ना, जिसमें क्या होता है आपके जो विशेषज्ञ हैं वो लघु रूप में हम क्या करते हैं, संबोधित करते हैं किसी विषय को और बाद में उन प्रश्नों के उत्तर देते हैं। इसके साथ ही साथ यह विशेष रूप से क्या बोलते हैं कि जो आपके प्रतिभागी हैं या जो लोग इसमें पार्टिसिपेशन देते हैं उनको और दर्शक, उनको क्या करता है, ये दर्शक या श्रोता के रूप में संबोधित करता है और प्रस्तुतियां भी इसमें तैयार की जाती हैं। ठीक है, सेमिनार और सम्मेलन आप समझते हैं और वेबिनार का मतलब भी आप सब लोगों को पता है। जैसे लॉकडाउन में आपने देखा होगा कि जो भी आपकी कॉन्फ्रेंसेज वगैरह हैं वो अब क्या है, ऑनलाइन हो रही हैं, है ना, जिसको हम वेब कॉन्फ्रेंस भी कहते हैं वेबिनार को। ठीक है, तो ये चीज़ें इसमें शामिल हैं और संगोष्ठी इसका जो है सही उत्तर था। तो ये थे दोस्तों आज के 10 प्रश्न। I hope आपने इन 10 प्रश्नों में कुछ अच्छा सीखा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।